नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learn technical में। आज की दोस्तों जो जॉब है वो निकली है bharat electronics limited की तरफ से, जिसमें कि सभी भारतीय ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी तरह की फीस आपको जो है वो नहीं पे करनी है। क्या एज क्राइटेरिया मांगा गया है, क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। बने रहिए वीडियो में मेरे साथ और साथ ही सीखिए सही तरीका ऑनलाइन अप्लाई करने का। दोस्तों ये है Official Notification जो कि जारी करी गई है bharat electronics limited की तरफ से, जिसमें कि सभी भारतीय ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियर की दोस्तों ये भर्ती है। अगर आपने बीई बीटेक इलेक्ट्रॉनिक में की हुई है, मैकेनिकल में की हुई है, कंप्यूटर साइंस में की हुई है, सिविल में की हुई है, तो सभी इसके लिए जो है आवेदन कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 15 के आसपास है। मेल फीमेल पूरे इंडिया में से कहीं से भी जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन दोस्तों आपकी रहेगी चेन्नई में, तमिलनाडु में। एग्जाम कहाँ होगा उसके बारे में यहाँ पे नहीं बताया गया, लेकिन हो सकता है कि तमिलनाडु यानी कि चेन्नई में ही हो, और हो सकता है कि आपकी अपनी स्टेट में ही जो एग्जाम इसका लिया जाए। तो इसका लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां पे क्लिक करके इसको डाउनलोड करके रीड करके फिर इसके लिए जो वो अप्लाई करिएगा। बिना रीड करे हुए अप्लाई जो है वो मत करिएगा। 22/11/2018 को दोस्तों इसके आवेदन जो है वो शुरू हो चुके हैं ऑनलाइन मोड से। 12/12/2018 तक आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। एज क्राइटेरिया क्या रहेगा दोस्तों, अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो 25 साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। ओबीसी से हैं तो 28 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और SC ST candidate हैं अगर आप, तो आपकी एज जो है वो 30 साल से ज़्यादा जो है वो नहीं होनी चाहिए। बाकी PWD candidate यानी कि पर्सन विद डिसेबिलिटी को जो है वो 5 साल का एक्स्ट्रा जो है वो रिलैक्सेशन दिया जाएगा। यहाँ पे उन्होंने लिखा भी हुआ है SC ST OBC PWD candidate will be as per government guideline, यानी कि जो आपको रिजर्वेशन मिलेगी वो गवर्नमेंट रूल के हिसाब से जो है वो मिलेगी। क्वालिफिकेशन जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया, BE BTech जो है इससे संबंधित आपके पास जो है वो डिग्री चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। फर्स्ट क्लास अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, OBC से हैं, तो फर्स्ट क्लास आपके पास जो है वो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, यानी कि 60% के आसपास जो है वो मार्क्स आपके होने चाहिए। लेकिन अगर आप जो है कर रहे हैं अप्लाई SC ST category से, तो आपको सिर्फ और सिर्फ पास होना जो है वो ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स में कौन कौन सी जो है। इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग आपने की हुई है तो इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग करी हुई है तो भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग करी हुई है तो भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में अप्लाई कर सकते हैं। टेली कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग करी हुई है तो भी कर सकते हैं। मैकेनिकल के लिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग होना जरूरी है। कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं, computer science, computer engineering, computer science engineering, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के लिए जैसा कि मैंने आपको बताई दी, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, और सिविल के लिए सिविल इंजीनियरिंग। सैलरी क्या मिलेगी दोस्तों आपको? 26,500 आपकी जो है वो सैलरी रहने वाली है, जो कि अगर आप एक साल के बाद फिर से आपकी जॉब जो है कंटिन्यू होती है तो बढ़ाई भी जा सकती है। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि मेथड ऑफ सिलेक्शन, आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर इंटरव्यू, और उसके माध्यम से आपको जो है यहाँ पे जॉब मिलेगी। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं कि apply online जो है वो कैसे करना है, वो मैं थोड़ी देर में आपको जो है वो बताने ही वाला हूँ, अभी थोड़ी देर में मैं बता दूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों ऑनलाइन मोड से ही अप्लाई कर पाएंगे, उसके अलावा कोई भी मोड से अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। तो बस दोस्तों नोटिफिकेशन में यही कुछ है। मैं अभी आपको बता देता हूँ कि ऑनलाइन अप्लाई जो है वो कैसे करना है।
दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको इस लिंक पे जो है वो आना होगा। ये लिंक दूंगा मैं ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पे जो है आसानी से आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों सेकंड नंबर की ये जो जॉब है सिलेक्शन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इंजीनियर, यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं। अगर आपको जो है वो नोटिफिकेशन डाउनलोड करनी है तो यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो यहाँ पे ये क्लिक here to apply का जो है वो बटन सा दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे उन्होंने बता दिया कि 12 दिसंबर तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको simply click here to apply पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे जो है वो क्लिक कर देंगे तो आप इस पेज पे आ जाएंगे। तो ये फॉर्म आपको जो है वो भरना पड़ेगा। यहाँ पे आप जो अपनी स्टेट जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, किस स्टेट से आप अप्लाई कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद दोस्तों आप अप्लाई कर पाएंगे इस जॉब के लिए। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।